कैसे हैं दोस्तों आप सब? और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ all new updated Maruti Suzuki Eeco. गाड़ी का आप लोग फ्रंट से यहाँ पर कंप्लीट लुक देख सकते हैं। फ्रंट में आप लोगों को ब्लैक फिनिश में ग्रिल मिलती है गाड़ी के अंदर। सुजुकी का लोगो मिलता है क्रोम फिनिश के साथ, क्रोम हाईलाइट में। एंड यह है दोस्तों इसकी big size clear lens halogen headlamp with turn indicator bulb and parking light. नीचे की तरफ ब्लैक फिनिश में बम्पर मिलता है। एंड यह है इसका बिग साइज रेडिएटर ग्रिल, बेहतर एयर इनटेक के लिए गाड़ी के अंदर। और ये गाड़ी का आप लोग फ्रंट से यहाँ पर कंप्लीट लुक देख सकते हैं। नया 1.2 लीटर का के सीरीज इंजन मिलता है जो कि और भी ज्यादा पावर और और भी ज्यादा माइलेज आप लोगों को निकाल के देगा, जो कि पहले से काफी ज्यादा बेहतर है। ये 5 सीटर एसी वेरिएंट आप देख रहे हैं। इसके अलावा 7 सीटर सीएनजी, साथ ही साथ एम्बुलेंस वर्जन में भी आती है Maruti Suzuki Eeco. And non AC का भी ऑप्शन आप लोगों को मिल जाता है गाड़ी के अंदर। लगभग 935 किलो का गाड़ी के अंदर आप लोगों को यहाँ पर कर्ब वेट मिल जाता है। फ्रंट में आप लोगों को विंडशील्ड को क्लीन करने के लिए दो वाइपर मिल जाते हैं, दो वॉशर के साथ। फेंडर में ही मिलते हैं टर्न इंडिकेटर यहाँ पर ऑरेंज फिनिश में। एंड ये है दोस्तों इसके 13 इंच के स्टील रिम, आगे डिस्क और पीछे ड्रम ब्रेक मिलते हैं गाड़ी के अंदर। आउटसाइड ओआरवीएम्स आप लोगों को ब्लैक फिनिश में ही मिलते हैं, जिसको आप लोग मैनुअली वहां से ओपन या क्लोज कर सकते हैं, अनफोल्ड या फोल्ड करके। एंड ये दोस्तों गाड़ी का यहाँ पर कंप्लीट साइड से लुक। 3.6 मीटर की लेंथ मिलती है और 1.8 मीटर की हाइट। लगभग 2350 एमएम का व्हील बेस ऑफर करती है Maruti Suzuki Eeco. ऊपर की तरफ आप लोगों को यहाँ पर प्लेन रूफ मिल जाता है गाड़ी के अंदर। ये व्हाइट कलर आप देख रहे हैं, इसके अलावा grey, silver and black colour का भी ऑप्शन आता है। साथ ही साथ हाल ही में इसमें जो अपडेट आप देख रहे हैं गाड़ी के अंदर, एक नया ब्लू कलर भी देखने को मिल जाता है Maruti Suzuki Eeco में। तो टोटल इसमें 5 कलर ऑप्शन आते हैं और काफी लो टू मेंटेन अगर आप कलर लेना चाहते हैं तो व्हाइट कलर से अच्छा कोई कलर नहीं किसी भी गाड़ी के लिए। ऐसी कुछ टेल लैम्प मिल जाती है brake light, turn indicator light और रिवर्स लाइट के साथ। और ये exhaust tail pipe, black finish में ही बम्पर मिलता है रिवर्स पार्किंग सेंसर्स के साथ गाड़ी के अंदर। बूट स्पेस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, ये 5 सीटर वर्जन है तो कुछ आप लोगों को इस तरीके का बूट स्पेस देखने को मिलता है। 7 सीटर लेंगे तो वहां पीछे आप लोगों को सीट देखने को मिल जाएगी। एंड यहां से कुछ इस तरीके से ओपन होते हैं इसके रियर के स्लाइडिंग डोर, जो कि काफी बेहतरीन तरीके से ओपन होते हैं। और ये दोस्तों गाड़ी का यहाँ पर कंप्लीट रियर सीट का लुक है। ये 5 सीटर एसी वेरिएंट आप देख रहे हैं, ड्यूल टोन अपॉल्स्ट्री में आप लोगों को यहाँ पर सीट मिल जाती है ड्यूल टोन कॉम्बिनेशन के साथ। और चलिए अब मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ। लेगरूम आप लोग देख सकते हैं गाड़ी में लेगरूम में कोई कमी नहीं आती Maruti Suzuki Eeco के। पीछे बूट स्पेस आप लोगों को यहाँ पर लगभग 400 से ज्यादा ही लीटर्स का देखने को मिलता है, लेकिन 400 लीटर्स तो आप लोगों को आराम से मिलता है जो बूट स्पेस है। काफी बिग साइज आप लोगों को यहाँ पर ग्लास एरिया मिल जाता है। तो गाड़ी में अंदर बैठने के बाद आप लोगों को यहाँ पर क्लस्ट्रोफोबिक फील नहीं होगा और काफी खुला खुला आप बैठेंगे गाड़ी के अंदर।
एंड काफ़ी इजीली कुछ इस तरीके से गाड़ी के डोर को क्लोज कर सकते हैं। सीट की थाई सपोर्ट की बात करूँ तो काफ़ी आप लोगों को ज़बरदस्त मिल जाता है। अगर इस सेगमेंट की गाड़ियों से भी कंपेयर करें तो थ्री पॉइंट सीट बेल्ट मिलते हैं, बेहतर सेफ्टी के लिए रियर पैसेंजर्स के लिए। और ये फ्रंट डैशबोर्ड का लुक है पीछे की सीट से। All new Maruti Suzuki Eeco का। सेफ्टी के अंदर dual airbags ABS EBD reverse parking sensor crash sensor जैसे फीचर्स ऑफ़र करती है इंजन इमोबिलाइजर के साथ। एंड यहाँ से मैनुअली आप लोग रियर डोर को अनलॉक या लॉक कर सकते हैं। रियर के विंडो भी आप लोग यहाँ से मैनुअली ऊपर नीचे कर सकते हैं। पावर विंडो नहीं आते हैं Maruti Suzuki Eeco के अंदर। एंड रियर में भी आप लोगों को नीचे की तरफ़ हम्प नहीं मिलता फ्लोर में तो तीन लोग काफ़ी कंफर्टेबली बैठ सकते हैं गाड़ी के अंदर। एंड आइए दोस्तों, अब गाड़ी के ड्राइवर साइड गेट का लुक ओपन करके देख लेते हैं। ब्लैक फिनिश में मिलता है डोर हैंडल यहाँ पर। एंड ऐसा कुछ दिखता है दोस्तों, गाड़ी के ड्राइवर साइड गेट का लुक ऑल ब्लैक फिनिश मिल जाती है डोर में। वहीं से विंडो का आप लोग ऊपर नीचे कर सकते हैं मैनुअली ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल मिलता है और ये ओवरऑल डैशबोर्ड का लुक। एंड ऐसी कुछ दिखती है दोस्तों गाड़ी की फ्रंट की सीट। रिक्लाइनिंग फ़ंक्शन के साथ आप लोगों को यहाँ पर फ्रंट सीट मिल जाती है और स्लाइड हो सकती है आगे पीछे। और चलिए अब मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ। और यह दोस्तों गाड़ी के अंदर से ओवरऑल कंप्लीट डैशबोर्ड का लुक। सेम आप लोगों को यहाँ पर मारुति सुजुकी एस्प्रेसो का स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है और सेम आप लोगों को एस्प्रेसो के जैसा ही दिखने वाला सेम इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है, जो कि आप लोगों को अगेन डिजिटल देखने को मिलता है। ऐसी कुछ कीज मिल जाती है गाड़ी के अंदर, मैनुअल की मिलती है यहाँ पर। सेंट्रल लॉकिंग आप लोग आफ्टर मार्केट भी जाके इंस्टॉल करवा सकते हैं या मारुति की तरफ़ से एसेसरीज के रूप में भी आप लोग इंस्टॉल करवा सकते हैं, जिसकी कॉस्टिंग अलग से ऐड होगी। और यह है दोस्तों इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, जो कि आप लोगों को digital speed, trip A, trip B, engine coolant temperature, fuel level, ये सारी चीज़ें शो कर देगा गाड़ी के रियल टाइम एवरेज के साथ। कई सारी वार्निंग लाइट्स आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। नया स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है, जिसको अंदर बैठने के बाद Maruti Suzuki Eeco का जो ड्राइविंग फील है वो कंप्लीट चेंज हो जाएगा पहले से अगर आप कंपेयर करते हैं तो। मैनुअल एसी मिल जाता है गाड़ी के अंदर भी हीटर। बाकी स्टीयरिंग व्हील आप लोगों को यहाँ पर फिक्स ही देखने को मिलता है, इसको एडजस्ट नहीं कर सकते। और ये गाड़ी के वॉशर का आप लोग यहाँ पर थ्रो देख सकते हैं। मैनुअली आप लोगों को यूज़ करना पड़ता है गाड़ी के वाइपर एंड वॉशर को। एंड यहाँ से इसके हेडलैम्प का लेवल है उसको आप लोग यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं मैनुअली। बाकी ड्यूल एयरबैग्स मिल जाते हैं गाड़ी के अंदर। प्लास्टिक क्वालिटी की बात करूँ तो सेम पहले जैसे ही देखने को मिलती है। एसी के जो बटन से आप लोगों को यहाँ पर नए मिल जाते हैं, हजार्ड लैम्प का स्विच मिलता है। एंड ये मैनुअल एसी विथ हीटर के आप लोगों को यहाँ पर कंट्रोल मिल जाते हैं। नॉन एसी का भी ऑप्शन आता है गाड़ी के अंदर।
इसमें आप लोगों को किसी भी तरह का म्यूज़िक सिस्टम देखने को नहीं मिलता। आप लोग एसेसरीज के रूप में लगवा सकते हैं वो भी। नीचे की तरफ़ आप लोगों को यहाँ पर 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट मिल जाता है थोड़ी स्पेस के साथ डैशबोर्ड के ही अंदर। और यह इसका फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स। और अगर गियर लीवर की बात करूँ तो पहले से आप लोगों को जो इसकी साइज़ है थोड़ी छोटी कर दी गई है, जिसको वजह से गाड़ी को और भी चलाना सिटी में अच्छा हो जाएगा और कन्वीनियंट रहेगा ड्राइवर के लिए। काफ़ी इजी टू ड्राइव गाड़ी है Maruti Suzuki Eeco. Manual hand brake मिल जाता है। और सीट का आप लोग कंफर्ट देख सकते हैं फ्रंट की सीट का। साइड सपोर्ट आप लोगों को देखने को मिल जाता है। को ड्राइवर साइड सीट के नीचे आप लोगों को यहाँ पर मिल जाती है इसकी बैटरी। कंप्लीट आप लोग देख सकते हैं Maruti Suzuki Eeco की जो बैटरी है वो को ड्राइवर साइड सीट नीचे ही आप लोगों को देखने को मिलती है। और ड्राइवर साइड सीट के नीचे ही आप लोगों को मिल जाता है गाड़ी का इंजन। ग्लव बॉक्स की बात करें तो डिसेंट स्पेस मिलती है गाड़ी के ग्लव बॉक्स में आप लोगों को यहाँ पर। ऊपर की तरफ़ आप लोगों को यहाँ पर ड्राइवर साइड सनशेड में कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। एंड सेम चीज़ आप लोगों को यहाँ पर पैसेंजर साइड सनशेड में भी मिल जाती है, एयरबैग की वार्निंग मिल जाती है वहाँ पर। ये फ्रंट पैसेंजर्स के लिए रीडिंग लैंप मिल जाती है। आईआरवीएम को मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं डे और नाइट के हिसाब से। एंड आइए दोस्तों, मैं आप लोगों को यहाँ पर गाड़ी का नया इंजन दिखा देता हूँ, जो कि आप लोगों को ड्राइवर साइड सीट के नीचे देखने को मिलता है यहाँ पर। बाकी नीचे की पेडल्स की स्पेस की बात करूँ तो काफ़ी बेहतरीन स्पेस मिलता है, जिससे जल्दी थकावट नहीं होगी ड्राइवर को। और यह दोस्तों इसका नया 1.2 लीटर का K series K twelve engine inline four cylinder petrol engine देखने को मिल जाता है आप लोगों को, जो कि 80 पीएस की पावर देगा और 104 एनएम ऑफ़ टॉर्क, लगभग 20.20 केएमपीएल का माइलेज क्लेम कर रहा है मारुति इस इंजन के साथ। और पहले से और भी ज़्यादा रिफाइंड और स्मूथ हो चुका है ये इंजन आप लोगों का, जो कि मारुति सुजुकी आप लोगों को इको में दे रही है। और गाड़ी का आइए आप लोगों को मैं बोनेट भी ओपन करके दिखा देता हूँ। वहाँ पर आप लोगों को गाड़ी का रेडिएटर देखने को मिल जाता है फ्रंट में, वाइपर वॉशर फ्लूइड वहीं से डाल सकते हैं। एंड साथ ही में कूलेंट जैक भी आप लोगों को गाड़ी के अंदर फ्रंट में ही देखने को मिलता है Maruti Suzuki Eeco में। और चलिए मैं गाड़ी का बोनट यहाँ से क्लोज कर लेता हूँ। तो दोस्तों, आप लोगों को कैसा लगा मेरा Maruti Suzuki Eeco का ये वीडियो मुझे कमेंट से बताइए। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप लोग और ऐसी वीडियो देख सके। तो दोस्तों, इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।